आज की वीडियो में भी हम Statics के Numerical को लेकर के आ रहे हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सारे क्वेश्चन हैं। तो शुरू करते हैं। जैसे आपको यहाँ पहला एक क्वेश्चन यहाँ दिखाई दे रहा है कि 10 मदों का समांतर माध्य 50 है, यदि प्रत्येक मद में 5 की वृद्धि कर दी जाए तो नया समांतर माध्य होगा। अब यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन तो हम तभी निकालेंगे जब हमें सॉल्यूशन इसका मालूम होगा। तो ये हम देखेंगे 10 का जो माध्य है वो 50 है, यानी 50 तो फिक्स है, ये तो फिक्स है यहाँ पर पहले से ही। लेकिन आगे की बात अब हम यहाँ पर देखें कि ये कह रहा है 5 की, यानी प्रत्येक मद, यानी मदें कितनी है 10, और इन दसों मदों में 5 की हमें वृद्धि करनी है, तो पाँच दही पचास, यानी 50 की वृद्धि हो गई। अब वो जो 50 की वृद्धि हो रही है यानी वो इस तरह से हो रही है 50, और इसका जो माध्य है अब अगर हम निकालेंगे तो 10 से डिवाइड कराएंगे, जब 10 से डिवाइड कराएंगे तो ये जीरो कट गया, तो बराबर क्या होगा 50 प्लस 5 यानी 55, यानी ये हमारे पास में आंसर हो गया। ज़्यादा कुछ नहीं है, सिंपल ही है आंसर। अब इसमें देख लें कि ऑप्शन जो है वो वी यहाँ पर राइट आंसर है। अब देखें अगला क्वेश्चन हमारे पास में इंपॉर्टेंट है, समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन बड़े आराम से। अगला क्वेश्चन की हम तरफ चल रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है और वो कह रहा है 15 संख्याओं का माध्य 15 पाया गया, यानी संख्याएं भी 15 हैं और इनका जो मा, जो माध्य है एक्स है वो भी 15 ही है, 15 है। यदि दो संख्याएं 18 तथा 12 निकाल दी जाएं तब शेष संख्याओं का जो माध्य होगा वो क्या होगा। ऑप्शन दे रखे हैं, हम ऐसा नहीं पता कर सकते, इसके लिए हमें देखना होगा। मैं क्योंकि बहुत विस्तार से नहीं इस हिसाब से, क्योंकि अब ये इलेवन ट्वेल्थ की तरह नहीं यहाँ पर पढ़ाया जा सकता, मैं सॉल्यूशन जिससे आपको निकाल सकें वो यहाँ पर दे दे रहा हूँ। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अगर हम इसका विस्तार निकालेंगे, टोटल निकालेंगे, तो टोटल जो हमारा निकलेगा वो क्या निकलेगा, टोटल बराबर कैसे निकलेगा, 15 इंटू 15, इनको मल्टीप्लाई कर देंगे। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास में आ जाता है 225, 225, 15 15 में 225, या 15 का 15 15 या अगर देखें तो इतना बात वही आ रही है, हिंदी में देख लें या इंग्लिश में देख लें बात वही है। अब यहाँ पर बात है ये तो ये हो गया। अब इस संख्या में से यहाँ कह रहा है कि 18 और 12 निकाल दी जाए तब शेष संख्याओं का योग क्या बचेगा।
तो इनका जो माध्य बचेगा वही माध्य है, संख्याओं का माध्य। तो संख्याओं का जो हमें माध्य निकालना है, एक्स जो हमें निकालना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, बराबर हमारे पास में 225 तो ये है ही है, 225 को हमने ऐसे ही ले लिया, माइनस दो संख्याओं को हम निकाल रहे हैं, जिसको निकाल रहे हैं उनको देख लें, 18 और 12 को निकाल रहे हैं, तो इनको हम ब्रैकेट के अंदर लिखें 18 प्लस 12, यही तो दो निकाल रहे हैं हम। जब इन दो को हम निकाल रहे हैं, क्योंकि इधर जब उधर निकल रहे हैं तो इधर हमारे पास संख्या जो हम निकालते हैं ये अपॉन कर देते हैं, जो संख्याओं का योग हम लिखते हैं वो कितना था, वो हमारे पास 15 था, लेकिन कब, जब ये 225 था तब ये 15 था। इधर ये हमारे पास दो नंबर निकल रहे हैं, यानी दो संख्याएँ निकल रही हैं, तो यहाँ पे भी हम माइनस टू कर देंगे क्योंकि दो निकल रहे हैं इसलिए। अब इस तरह से सॉल्यूशन आप यहाँ पर इसका आराम से कर सकते हैं। तो इस तरह ये हमारे पास में बचेगा 225 तो ऐसे ही, इनको प्लस कर लेंगे, माइनस का निशान है, माइनस यहाँ पर आ गया, अट्ठारह बारह ये हमारे पास में तीस होना चाहिए, आठ दो दस का जीरो, हासिल एक दो एक तीन, तीस, माइनस इसमें तेरह में वो पंद्रह में से दो घटा देंगे तब ये तेरह बचेगा हमारे पास में। इसमें से इसको माइनस कर लेंगे तो पाँच हमारे पास ऐसे ही आ जाएगा। दो बारह हो गया, बारह में से तीन घटाया नौ बचेगा और एक एक सौ पचानवे और बटे हमारे पास बचेगा तेरह। तो अब तेरह से हमें यहाँ पर डिवाइड कर देना है, थर्टीन से इसको डिवाइड कर देना है। जब इसको हम डिवाइड करेंगे तब हम देखें डिवाइड किस तरह करेंगे। ये सबसे आता होगा, ये सिखाने की आवश्यकता नहीं है। तेरह एकम यहाँ पर तेरह आ जाएगा, यहाँ बचे छः छः, तो ये पैंसठ हो गया, तेरह पंजे पैंसठ, यानी आंसर जो आ गया वो हमारे पास पंद्रह आंसर आ चुका है। अब पंद्रह देख लें हम किस ऑप्शन में था, तो पंद्रह हमारे पास ऑप्शन था सी, राइट आंसर सी होगा। ये आपको यहाँ पूरा क्लियर दिखाई दे रहा होगा, मैं समझता हूँ कि क्लियर हो गया होगा आपको अभी अच्छे से। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले इसको समझ लें यहाँ पर कि ये जो हमने जो किया है, जितनी संख्याओं को लेस किया वो संख्या प्लस कर दी, और जो इनके नंबरिंग हुई वो हमने यहाँ पर ये लेस कर दिया, बस यही है इसके। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ रहे हैं, तो अगला क्वेश्चन ये दिखाई दे रहा है कि दो अंकों, अब वो दो अंक कौन से हैं, आठ यानी एट और एटीन का गुणोत्तर माध्य होगा। और ये क्वेश्चन टीजीटी 2011 में आ चुका है, और इससे पहले जो मैंने क्वेश्चन अभी आपको बताए थे दिखाए करके, ये भी क्वेश्चन इसमें मैं लिख नहीं पाया हूँ, और ये जो क्वेश्चन दिखाया ये क्वेश्चन भी टीजीटी 2011 में आ चुका है, और ये भी 2011 में आया हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि मैंने आए हुए क्वेश्चनों को ही सेलेक्ट किया है। तो हमें गुणोत्तर माध्य निकालना है। गुणोत्तर माध्य दो संख्याओं का निकाला जा रहा है, तो दो संख्याओं का जब हम गुणोत्तर माध्य निकालते हैं जीएम इसको बोला जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अंडर रूट, दोनों संख्याओं को हम अंडर रूट के अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे। ये इस तरह हमने जब इसको लिख दिया जीएम यानी गुणोत्तर माध्य, तो बराबर जब इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास जो संख्या निकल के आएगी अट्ठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, ये हमारे पास आएगी वन फोर्टी फोर। अब इसका जब हम वर्गमूल जो निकालेंगे, क्योंकि दो संख्याएँ थी, दो थी, इसलिए वर्गमूल हम इसका निकालेंगे। अगर तीन होती तो घनमूल निकालते, तो फिलहाल यहाँ पर दो संख्याएँ, दो का इसका ये इसलिए वर्गमूल निकालेंगे। अब वर्गमूल जब इसका निकालेंगे तो भाई सारी चीज़ें आप लोगों की पढ़ी हुई हैं, ये तो रटे रटाए होते हैं कि चवालीस जो है वो बारह बार हम एक सौ चवालीस होता है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो बारह होगा और ये इसका आंसर हो गया बारह बार हम एक सौ चवालीस। अब देख लें बारह किसमें है, तो बारह जो है ऑप्शन ए, ये इसका राइट आंसर होगा। कोई बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं था लेकिन इम्पोर्टेंट है, आ चुका है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है चार और नौ का गुणोत्तर माध्य सेम है ऊपर, और लेकिन ये क्वेश्चन टीजीटी 2010 और टीजीटी 2013 में आ चुका है। अब हम बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की। इसका भी गुणोत्तर माध्य हमें पता करना है, तो गुणोत्तर माध्य के लिए सिस्टम वही अपनाएंगे जो अभी ऊपर अपनाया। क्या करना है, चार गुणा नौ, इसको हमने ले लिया, तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे चार नौ छत्तीस आ गया। अब छत्तीस का जो हम वर्गमूल निकालेंगे तो छत्तीस का जो वर्गमूल आता है वो सब जानते हैं छः छंग छत्तीस यानी छः, छः इसका राइट आंसर होगा। अब छः राइट आंसर उसमें देख लें किस ऑप्शन में है, तो वो हमारे पास में सी ऑप्शन है, ये हमारे पास ओके हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहा है कि सौ विद्यार्थियों के अर्थशास्त्र के अंकों की आवृत्ति, आवृत्ति वितरण का माध्य बीस है। बाद में पता चला कि तेईस अंक को गलती से पच्चीस पढ़ा गया है, तो इसका शुद्ध माध्य होगा। और ये क्वेश्चन टीजीटी 2006 में आ चुका है, उससे पहले भी ये क्वेश्चन आया होगा ज़रूर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इस तरह का क्वेश्चन मैंने इससे ठीक पिछली वीडियो में भी सॉल्व करवाए थे, तो ठीक उसी तरह से सॉल्व होगा जैसे पहले सॉल्व किए थे। भाई यहाँ पर विद्यार्थी देखें सौ है और माध्य कितना है बीस है, तो दोनों का अगर हम विस्तार देखें, दोनों का अगर हम विस्तार देखें तो विस्तार जो होगा वो कितना होगा, पूरा जब इसको हम गुणा कर लेंगे सौ की और इसकी, तो इस तरह से आएगा सौ गुणा बीस बराबर ही हमारे पास में आ जाएगा दो हज़ार यानी टू थाउजेंड, ये हो गया। यहाँ पर पूरी बात क्लियर हो चुकी है कि सौ का बीस के हिसाब से इतना विस्तार हो गया। जो बीस था वो माध्य था, लेकिन इसका ये विस्तार हो गया। अब इस विस्तार में से अब हमें क्या करना है, जो समांतर माध्य हमें ज्ञात करना है अब वाला, जो इन गलतियों का संशोधन करते हुए क्या लिखा है, बाद में पता चला कि तेईस अंक को गलती से पच्चीस पढ़ा गया है। तो जो गलती से पढ़ा गया होता है, जो गलत पढ़ा गया होता है, उसे माइनस कर देते हैं। कैसे करके माइनस करेंगे वो यहाँ पर ज़रा देखें। ये हमारे पास दो हज़ार जो विस्तार पूर्वक हमारे पास निकल के आया, इसमें से जो गलत पड़ गया है माइनस कर देंगे जो कि पच्चीस है, प्लस कर देंगे जो होना चाहिए था तेईस, ये, और ये कितने का है, सौ का है, तो सौ से इसको डिवाइड करेंगे। इस तरह से हमारे पास में अब जो संख्या आएगी निकल करके, ये संख्या हमारे पास आएगी वन नाइन्टी एट और हंड्रेड तो नीचे रहेगा ही रहेगा। इस तरह से ये आएगा। जब इसको हम प्लस माइनस सब कर लेंगे तो ये संख्या हमारे पास आएगी। अब इसको सिखाने की ज़रूरत नहीं है कि कैसे जोड़ेंगे कैसे घटाएंगे, सब लोग जानते हैं। तो अब इसको हमें सौ से जो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, एक पॉइंट इन दो अंकों से पहले लग जाएगा क्योंकि दो जीरो कट जाएंगे। तो इस तरह ये हमारे पास में संख्या है। मैं इसको दिखा देता हूँ, ये बराबर ये ये हमारे पास में संख्या आती है, यही हमारा राइट आंसर होगा। अब ऑप्शन में देख लें किसमें है, तो इसका राइट ऑप्शन सी हमारे पास में सही आ रहा है। यह राइट आंसर हमारा ओके हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, एक श्रेणी में समांतर माध्य व माध्यिका का मूल्य क्रमशः पंद्रह और चौदह है, यानी फिफ्टीन और फोर्टीन है, समांतर माध्य और माध्यिका, मीन और मीडियन, यहाँ समझ आ रहा होगा। भूइष्टक यानी मोड यहाँ पर पूछ रहा है इसका, इसका मोड क्या होगा, भूइष्टक बहुलक को कहा जाता है। तो इसके लिए इस सूत्र का यहाँ पर प्रयोग होता है। जेड के लिए बोला वो भूइष्टक यानी मोड के लिए बोला जाता है जेड। माध्य जो होता है, माध्य three three M minus two X, यानी माध्यिका माइनस माध्य, ये हमें ध्यान में रखना है। इससे पहले थ्री लगा है और माध्य से पहले टू लगा हुआ है। बस इस सूत्र के आधार पर इसको हम बड़े आसानी से पता कर सकते हैं। अब वो कैसे करके पता करेंगे उसको हम देखें ज़रा। थ्री ऐसे ही लिखा जाएगा, जब यहाँ कुछ भी टिक नहीं है, कोई मार्क नहीं है, तो यहाँ मार्क हमारा मल्टीप्लाई का होता है। अब एम देख लें हम, एम जो है वो हमारे पास है फोर्टीन, माइनस का टिक ऐसे ही आ गया जैसे कि था, इधर हमारे पास टू ऐसे ही है मल्टीप्लाई, एक्स का जो है वो हमारे पास है फिफ्टीन। बस इस तरह से हम इसको अब कैलकुलेट कैलकुलेट इसको कर लेंगे, आंसर हमारे पास में आ जाएगा। तो इस तरह ही हमारे पास आएगा चौदह तिया जो हो गया बयालीस हो गया, पंद्रह दूनी तीस हो गया। जब इसको हम इसमें से माइनस कर देंगे तभी हमारे पास में आएगा बारह, और बारह ही इसका आंसर होगा। अब इसको देख लें कि बारह हमारे पास कौन से ऑप्शन में आ रहा है, तो ये बारह जो हमारे पास आ रहा है ऑप्शन में डी में, तो राइट आंसर डी होगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यदि दो संख्याओं का गुणोत्तर माध्य पंद्रह और हरात्मक माध्य नौ है, गुणोत्तर माध्य को जीएम और हरात्मक माध्य को एचएम इसको बोला जाता है, और यहाँ पूछा गया तो उनका समांतर माध्य क्या होगा। अब इनका समांतर माध्य निकालने के लिए हमें सूत्र का सहारा लेना होगा। अगर गुणोत्तर और हरात्मक माध्य दे रखे होते हैं तब हम क्या करते हैं, जो हमारा गुणोत्तर माध्य है यानी जी एम, इसका स्क्वायर कर देते हैं, इसका स्क्वायर, और हरात्मक माध्य जैसा है वैसे ही रहता है एच एम, इससे हम इसको निकाल लेते हैं। अब इसको हम क्या करेंगे, तो इस तरह से जो जी एम है वो पंद्रह है, फिफ्टीन स्क्वायर, और एच एम जो है हरात्मक माध्य जो है वो नाइन है। अब इस तरह हमें क्या करना है, इसको देखेंगे पंद्रह पंद्रह की जब हम गुणा करेंगे तो ये आएगा दो सौ पच्चीस अपॉन ये नाइन ऐसे ही जाएगा, नाइन से इसको डिवाइड कर देंगे भाई इसका आंसर होगा। जब इसको डिवाइड करेंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, चार बचा पैंतालीस हो गया, नौ पंजे पैंतालीस, यानी पच्चीस इसका राइट आंसर आ गया। अब ऑप्शन में देख लें तो ऑप्शन जो हमारे पास में राइट है वो है वी, पच्चीस। क्वेश्चन सॉल्व। अगले क्वेश्चन।